हेलो एवरिवन आप लोग का मेरे नीव ब्लोग में स्वागत है आसा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और मज़े में होंगे मैं भी ठीक हूँ तो चलिए दोस्तों आज के ब्लोग का सुरुबात करते हैं जैसा कि अभी सुबह का दस बजने का टाइम हो रहा है और यह देखिए दोस्तों पुछिस तरह से सुरिदेवता आसमान में निकले हुए हैं तो हम सभी लोग मिलकर सुरिदेवता को नमस्कार कर लेते हैं जैसा कि दोस्तों आज से महीना दिन पहले कराके का ठंड पर्दा था और अब मतलब मार्श का महीना आ गया है तो इतना अच्छा धूप निकलता है और अब दिन कुछ अच्छा हो चुका है तो चलिए दोस्तों जैसा कि आज मैंने लंच में मतर का दाल चावल और आलू का चोका बनाई थी तो चलिए मतर का दाल बनाना शुरू करते हैं तो यह देखिए दोस्तों मटर का दाल बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पैन को गैस पे चड़ा ली हूँ उसमें सरसो का तेल डाल दी हूँ और इसके बाद इसमें मतलब एक कटा हुआ प्याज और हडा मिर्श डाल कर गोल्डन ब्राउन फ्राइ करूंगी उसके बाद दोस्तों जैसा कि जो बेसिक मसाले मैंने पीस का मतलब तैयार की हूँ प्याज फ्राइ हो जाने के बाद मसाले को भी डाल के फ्राइ करूंगी प्याज किसंग तो यह देखिए दोस्तों मेरा मसाला फ्राइ हो रहा है और जैसा कि दोस्तों मटर की दाल बनाने के लिए मतलब वो चीज मैं रिकॉर्ड नहीं की हूँ मतलब वाइल करके उसको सीलबर पर पीसके उसका पेश्ट तयार की हूँ दोस्तों यह देखिये कुछी तरह का मैंने मतर का पेश्ट बनाई हूँ दाल बनाने के लिए मतलब फ्राइप कर रही हूँ जब वो मतलब फ्राइप हो जाएगा तो पेश्ट को कुछ पानी डाल कर गोल बना कर फिरीज में डाल कर उसको मिक्स करके कुछ इस तरह से मैं मेटर का दाल बनाती हूँ उसके बाद यह देखिए दोस्तों मेरा मसाला अरप्याज बुनकर मतलब कुछ इस तरह से दिख रहा है तो अब इसमें मैं मतर को डाल कर उसको भी इन सब चीजों के संग मिक्स करूँगी और उसके बाद दोस्तों इसमें पानी डाल दूँगी ग्रेवी के मतलब जैसा मतलब डाल रखना होगा पतला गाड़ा उस टाइप के हिसाब से तो यह दोस्तों मेरा मतर भी मतलब जो पिसा हुआ वह भी इस तरह से मतलब प्याज और मसाला के संग मिक्स हो चुका है इसके बाद दोस्तों मतलब मेरा मतर का पेश्ट भी अच्छे से मतलब मिक्स हो गया मसाला और प्यास के संग तो अबिस में मैं ग्रेवी की हिसाब से पानी डाल दी हूँ और अब इस में दोस्तों मतलब एक डो मिनट तक उबाल लगाओंगी उसके बाद मेरा मतर का दाल बन कर तैयार हो जाएगा झाल लेड़्ट कर दो कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए दोस्तों मतलब उबल उबल कर मेरा दाल कुछ इस तरह से दिख रहा है उसके बाद चली दोस्तों जैसा कि मेरा दाल बन कर तयार हो गया तो मतलब अब चोखा को बना लेती हूँ तो चोखा बनाने के लिए दोस्तों जैसा कि आज में बिना चोख वाला मतलब चोखा बना रही हूँ तो उसके लिए एक प्याज और मतलब हरा मिर्श काट ली हूँ और उसी में मतलब नमक डाल कर और बॉयल किया हुआ आलू को मतलब मिक्स कर लूँगी मैस कर लूँगी तो तो चलिए दोस्तो अब मैं अपना लंज का थाली लगा लेती हूं तो यह देखिए आज मेरा लंज का थाली में चाबल है और मटर का दाल है और आलू का चुखा तो आज का मेरा लंज यही है दोस्तो आज करें लंज का वचान अजा सो आज ता लंजुग्झ, तो अज का शुखा, उचनेका का वचान वचा दो यही हुग्खा मैं हाइ उब हाँ कि उसके बाद दोस्तों जैसा कि आज मतलब वेटने स्टे है बुद्धुवार है तो मतलब आप लोग को पहले भी बता चुकी हूं कि मेरे तरफ मार्केट मतलब सब्जी वाला हो लगता है तो यह दिखिए दोस्तों आज मैंने मार्केट से यह सारी सब्जी मंगाई थी जिसमें बैगन है सलजम है मतलब है पत्ता गोवी है उसके साथ में दोस्तों गोवी है तो यही सारी सब्जी मंगाई थी ठाम है थी दोस्तों झाल झाल